हलो स्ट्वेंट्स मैं हूँ विजय सर्मा और आज मैं आप लोगों को बताने बाला हूँ एड्मिशन अप न्यू पार्टनर चेक्टर से एक नए टॉपिक के बारे में तो स्ट्वेंट्स ये नया टॉपिक है न्यू पार्टनर कापिटल नॉट गीवेन स्ट्वेंट्स आपको पता होगा कि जब कोई न्यू पार्टनर बिजनस में आता है तो वो अपने साथ अपने हिस्से का कापिटल और गुड़ विल कैस में लेके आता है लेकिन स्ट्रेंट्स इस topic के question में आपको new partner का capital नहीं दिया रहेगा यानि new partner कितना रुप्या capital के तोर पे ला रहा है उसका amount दिया हुआ नहीं रहेगा सिर्फ आपको question में यही information दिया रहेगा कि new partner अपने हिस्से का capital लेकर आ रहा है तो स्ट्रेंट्स इस topic के questions में हम लोग क्या करते हैं कि old partners के combined capital के basis पर पूरे firm का capital calculate करते हैं और फिर उसमें से new partner का capital निकाल लेते हैं तो स्ट्रेंट्स यह थी इस topic की concept अब हम लोग एक practical question लेंगे उसको solve करके इसको और अच्छे तरह से सीखेंगे तो सलिए चलते हैं practical question की तरफ तो स्ट्रेंट्स question स्क्रीन पर है हम लोग देखेंगे कि इसमें हम लोगों को कौन कौन से information दिये हुए हैं तो जैसा कि आज का topic है new partners capital not given तो देखते हैं कि question में जो new partner है उसका capital दिया हुआ है या फिर नहीं दिया हुआ है तो चलते हैं question पढ़ते हैं name और game दो partners थे और उनका profit sharing ratio 3 ratio 2 था और वे प्रेम को as a new partner admit करते हैं और प्रेम का share profit में one third होगा कहा गया है कि प्रेम जो की नया partner है वो अपने हिस्से का capital contribute करेगा लेकिन देखें students इसमें कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि जो प्रेम है नया partner वो कितने रुपया capital के तौर पे ला रहा है यानि की capital का जो amount है वो missing है हम लोगों को यही चीज calculate करना है इस question में तो जैसा कि students हम लोग यहाँ देख रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है he had to contribute proportionate capital लेकिन आपको amount नहीं दिख रहा होगा क्योंकि amount दिया हुआ ही नहीं है यही तो हम लोगों का topic है इस question का new partners capital not given उसके बाद old firm का balance sheet दिया हुआ है ठीक है students यहाँ पर reserve fund है इसको हम लोग capital में credit site में old ratio में distribute करेंगे आगे कुछ adjustments है plant and machinery 10% से reduce हो रहा है stock 3000 से increase हो रहा है debtors पे bad debt का provision बनाना है 5% और एक नया चीज इसमें आया है accrued income यह पहले नहीं था books में लेकिन अब 900 का accrued income आ गया है तो students accrued income assets होता है इसको हम लोग balance sheet में asset side में लिखेंगे और क्योंकि यह increase in assets है इसलिए इसको revaluation account में credit side में लिखेंगे आगे हम लोगों के पास information दिया हुआ है प्रेम वास टो इंटर्डूस रुपीज 20,000 as premium for goodwill तो प्रेम का जो share है goodwill का वो है 20,000 जिसको वो cash में लेके आ रहा है इसमें हम लोगों को revaluation account, partners capital account और balance sheet बनाना है और जो new partner है प्रेम उसका capital भी calculate करना है मतलब उसका capital तो यहां दिया हुआ है नहीं उसको हम लोग निकालेंगे दैसा कि मैं आपको हर question में बताता हूँ कि admission of partner के किसी भी question को बराने से पहले हम लोग new ratio और sacrificing ratio जरूर calculate कर लेंगे करने में समय नहीं बर्बाद करेंगे क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो जिनको अभी तक new ratio और sacrificing ratio निकालना नहीं आता है वो मेरा new ratio और sacrificing ratio निकालने वाला वीडियो जाके मेरे चैनल पे देख सकते हैं तो जब नेम और खेम old partners थे अब प्रेम भी आ गया है 1.3 share के लिए तो जब उसका new ratio हम लोग निकालेंगे उन तीनों का तो आएगा 6, ratio 4, ratio 5 और जब हम लोग sacrificing ratio निकालेंगे तो आएगा sacrificing ratio 3, ratio 2 तो इस फ्रेंट्स sacrificing ratio हम लोग इसलिए calculate करते हैं क्योंकि जो new partner होता है वो जो goodwill लेके आता है उसको हम लोग sacrificing ratio में ही distribute करते हैं तो क्योंकि प्रेंब new partner है और वो goodwill की तोर पर 20,000 रुपीज लेके आया है तो उसको हम लोग distribute करेंगे sacrificing ratio में तो name के हिस्से में जाएगा 12,000 और game के हिस्से में जाएगा 8,000 students अब आते हैं revaluation account के तरफ तो हम लोग देखेंगे कि revaluation का adjustments क्या क्या था पहला adjustment जो revaluation से related है वो है plant and machinery to be reduced by 10% तो plant 10% से reduce हुआ है तो उसको हम लोग revaluation account के debit side में लिखेंगे 80,000 का 10% 8,000 होता है students decrease in assets debit होता है इसलिए इसको किये हैं हम लोग debit दूसरा adjustment है stock to be increased by 3000 दोस्तों stock 3000 से increase हो गया है तो अगर कोई assets increase होता है तो उसको revaluation account के credit side में लिखते हैं buy stock हो जाएगा 3000 increase in assets अगला adjustment हमारे students है bad debt provision was to be created at 5% data हम लोगों का 60,000 है उस पे हम लोगों को bad debt के लिए provision बनाना है 5% अगर provision increase होता है या फिर provision create होता है तो उसको हम लोग revaluation account में david side में लिखते हैं तो two provision for doubtful dates 60,000 हम लोग का data था उसका 5% बनाना था तो उसका 5% हम लोग calculate करके यहां लिख देंगे जो की हो जाएगा 3000 अगला जो हमारा adjustment है students वो है accrued income not appearing in the books रुपीज 900 तो students accrued income assets होता है और increase in assets है ये क्योंकि ये पहले नहीं था अब आ गया है तो इसको revaluation account के credit side में लिखेंगे अब students हम लोग revaluation account को balance कर देंगे तो balance करने पर हम लोग देख रहे हैं कि credit side balance आया है और credit side balance का मतलब होता है loss on revaluation जिसको हम लोग old ratio में distribute करते हैं old partners में तो जब 7100 जो की revaluation का loss है उसको हम लोग 3 ratio 2 में distribute करेंगे तो आएगा 4,260 name के एक खाते में और claim के लिए 2,840 अब आते हैं students हम लोग capital account है तो capital account में सबसे पहला चीज जो लिखने का होता है वो होता है by balance BD इसमें हम लोग old partners का capital का balance लिखते हैं जो की आपको old balance sheet में मिलेगा जैसे students यहाँ पे 50,000 और 40,000 लिखा हुआ है इसको हम लोग by balance BD लिख करके हम लोग capital account में लिख देंगे तो students यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि by balance BD करके हम लो cash at bank account क्योंकि प्रेम के हिस्थे का capital है उसका amount तो दिया हुआ ही नहीं है वही तो हम लोगों को इसमें calculate करना है तो इसको हम लोग बाद में निकाल के यहाँ पे लिखेंगे फिर आता है प्रेम for goodwill क्योंकि students जो प्रेम है new partner हम लोगों का वो 20,000 रोपीस goodwill के तोर पे लाया जिसको old ratio में माटा जाता है और old partners के capital में लिखा जाता है तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग by reserve fund और reserve fund हम लोगों का 50,000 रोपीस है इसको हम लोग लिख लिख लिए है capital account के credit side में old ratio में distribute करके अब चलते है debit side तरफ debit side के तरफ हम लोगों को दिख रहा है to revaluation account यह क्या है students यह है loss on evaluation जब हम लोग revolution account बनाया थे तो हम लोगों का loss आया था इसको हम लोग capital account के debit side में लिखते हैं तो यह हम लोगों यहाँ पे loss को लिख लिया है अब students इसमें लिखने का कोई भी चीज नहीं बचा सिर्फ हम लोगों को प्रेम का capital calculate करना है old partner के capital account को हम लोग balance कर लेंगे ठीक है इसको balance कर लिए है तो name का balance करने पे आया है 87,740 और खेम का आया 65,160 यह इन दोनों के capital का balance है अब students इस question का mean calculation है मतलब नया partner के capital का amount निकालना वो हम लोग निकालेंगे तो जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि old partner के combined capital के basis पर हम लोग new partner के capital का calculation करते हैं तो students new partner का capital यानि की frame का capital कैसे calculate होगा यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले strengths हम लोग क्या करेंगे की new ratio हम लोगे के पास क्या है 6 ratio 4 ratio 5 अब इसमें हम लोग देखेंगे की इसका total क्या है तो इसका total हो रहा है 6 plus 4 plus 5 यानि की 15 और फिर इसमें देखेंगे की name और game का टोटल क्या है तो name के लिए है 6 और game के लिए है 4 तो इन दोनों का total होगा 10 यानि name और game 15 में 10 का हिस्ता रखते हैं combined तोर पे ठीक है अब हम लोग लिखेंगे total capital of the firm on the basis of combined capital combined capital मतलब यह यह दोनों का balance add करके जो आया है तो यहाँ पर लिख देंगे combined capital into यहाँ पर क्या करेंगे students यह जो हम लोग 10 by 15 calculate किया है ना combined share of name and game इसको हम लोग उल्टा करके लिखेंगे मतलब यह 10 by 15 आ रहा है तो इसको लिखेंगे 15 by 10 यहाँ लिखेंगे और इसको हम लोग calculate कर लेंगे तो हम लोग के पास जो आएगा वो होगा total capital of the new firm जो कि यहाँ पर हो रहा है 2,29,350 और क्योंकि हम लोगों के पास total capital of the firm आ गया है अब हम लोग इसमें से प्रेम का capital calculate कर लेंगे तो क्योंकि question में हम लोगों के पास लिखा वो था कि प्रेम 1,3 के लिए आ रहा है तो इसलिए मैं यहाँ पर 1,3 लिख रहा हूँ लेकिन new ratio के हिसाब से यहाँ पर 5,15 भी हम लोगों लिख सकते हैं तो students बात एक ही होगा या तो आप 5,15 लिखें या तो आप 1,3 लिखें तो इस तरह से calculate करेंगे प्रेम का capital तो आ जाएगा 76,450 उसी को हम लोग capital account में लिखेंगे अब students क्योंकि प्रेम का capital calculate हो गया है तो चलिए इसका जो column है इसमें हम लोग इसको fill कर देते हैं 76,450 फिल कर देते हैं तो हमारा जो प्रेम का भी capital का balance है वो आ गया तो इस तरह से students हम लोग नया partner का capital calculate करेंगे तो students चलिए अब जल्दी से balance sheet बना लेते हैं तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर लिखेंगे cash at bank तो पहले का जो हमारा balance था cash का वो 5,000 था फिर प्रेम का capital और उसके हिस्से का goodwill तो इन सब को हम लोग add करेंगे तो यह आ जाएग उसके बाद data हम लोगों का 60,000 था उसमें से हम लोग provision for doubtful rates माइनस कर देंगे तो आ गया 57,000 stock में हम लोगों को पता है students adjustment में दिया हुआ था कि 3,000 इंक्रीज हो रहा है और balance sheet में हम लोगा stock 35,000 दिया हुआ था तो इसको हम लोग add करके यहाँ लिख देंगे उसके बाद plant and machinery strengths 80,000 का था वो 10% से decrease हो रहा था तो उसमें इसका 10% माइनस कर दिया है तो आया 72,000 और accrued income जो की assets होता है यह पहले नहीं था अब आ गया है तो यह assets होता है इसलिए assets side में इसको हम लोग यहाँ पे लिख दिये हैं creditors 40,000 था इसमें कोई भी change नहीं था और यहाँ पे capital account से जो capital का balance है वो हम लोग यहाँ पे लिख दिये हैं ठीक है students और इसको हम लोग add करके यहाँ लिख देंगे तो हम लोगों का दोनों side का जो total है वो मिल जाएगा तो students इस तरह से हम लोग इस question को पूरा करेंगे students इस से related कोई भी doubt आपके दिमाग में हो तो आप मुझे comment section में comment करें और मैं उसको दूर करने की कोशिज करेंगा thank you मिलते हैं अगले वीडियो में